हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम विशाल है and welcome to my channel programming with Vishal. Friends, आज के वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि अगर हमें हमारे ग्रिड में चेकबॉक्स का ऑप्शन देना हो डिलीट करने के लिए तो किस तरीके से उसे दे सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे अगर मुझे ये डेटा रिमूव करना है तो अगर मैं एक एक डेटा को रिमूव करना चाहूँ तो मैं यहाँ पे वो चेकबॉक्स को सिलेक्ट कर सकता हूँ। डिलीट पे क्लिक करूंगा तो ये सबसे पहले मेरे से पूछेगा are you sure. अगर मैं बोल दूंगा कैंसिल तो ये कुछ भी परफॉर्म नहीं करेगा, और अगर मैं यहां पे बोल दूंगा ओके तो ये डेटा को, जो डेटा था हमारा, उसे हमारे स्क्रीन से हटा देगा। और उसके साथ साथ अगर मैं आपको यहां डेटाबेस में दिखाऊं तो यहां पे भी वो उसे रिमूव कर देगा। अगर मुझे सारे डेटा को रिमूव करना है तो मैं इस चेकबॉक्स को सिलेक्ट कर सकता हूं, जो नीचे के जितने भी चेकबॉक्स हैं उन्हें ऑटोमेटिकली सिलेक्ट कर देगा। जब मैं दोबारा इस पर क्लिक करूंगा तो ये जितने भी सिलेक्टेड है नीचे उन्हें हटा देगा। अगेन डिलीट पे जब भी हम क्लिक करेंगे तो वो हमसे पूछेगा are you sure, आप इसे डिलीट करना चाहते हैं कि नहीं करना चाहते। जितना भी फ्रेंड्स कोड है ये डायरेक्टली मैं इसको सर्वर पे इंप्लीमेंट करूंगा, और उसके लिए जो मैं होस्टिंग यहाँ पे यूज करता हूँ वो होस्टिंगर के यूज करता हूँ, क्योंकि बहुत अच्छी सर्विस है इनकी, रेट बहुत अफोर्डेबल है और फास्ट चलती है ये। तो अगर आप होस्टिंगर से होस्टिंग लेना चाहते हैं तो उसका लिंक आपको मेरे हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे मिलेगा, और उसी के साथ साथ आपको एक प्रोमो कोड भी मिलेगा। अब आपको वो प्रोमो कोड एडिशनल डिस्काउंट जो है वो होस्टिंगर की वेबसाइट पे दे देगा जब भी आप चेकआउट के पेज पे डाल जाके उस प्रोमो कोड को डालेंगे। एक चीज आपको ध्यान रखने पड़ेगा यहाँ पे कि वो जो प्रोमो कोड है जिसकी हम बात कर रहे हैं, ये प्रोमो कोड तभी अप्लाई होगा जब आप मेरे लिंक के थ्रू जाके परचेज कर रहे हैं होस्टिंग को। तो फ्रेंड्स, अब हम लोग स्टार्ट करते हैं हमारी कोडिंग को, किस तरीके से हम लोग इसको इंप्लीमेंट करने वाले हैं। सबसे पहले तो फ्रेंड्स हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं कि ऑलरेडी मैंने एक कनेक्टिविटी का मेरा फाइल बनाया हुआ है तो मैं उसको यहाँ पे इंक्लूड कर लेता हूँ db.php, और ये फाइल को ऑलरेडी हम लोगों ने यहाँ पे जो सर्वर है यहाँ पे बना के डाला हुआ है। अब यहाँ पे सबसे पहले तो ये करते हैं इसके बाद कि अगर डेटाबेस की मैं टेबल दिखाऊं तो यहाँ पे स्टूडेंट नाम की टेबल में मेरा ये डेटा पड़ा हुआ। तो सबसे पहले तो ये करते हैं कि डेटाबेस से जो हमारा डेटा है उसको फेच कर लेते हैं। तो मैंने डाला res is equal to mysqli underscore query connectivity, और यहां हमने डाल दिया select star from student. Data निकालेंगे स्टूडेंट से और टेबल बनाएंगे और ग्रिड में डालेंगे। चलते हैं इधर, एक टेबल बना लेते हैं। टेबल बनाया हमने और इस टेबल में एक tr डाल देते हैं। tr के अंदर यहाँ पे td कर लेते हैं और td के बाद एक td और कॉपी करते हैं, एक डाल देते हैं। इनफैक्ट अभी दो ही लेते हैं, तीसरा मैं बाद में ऐड करता हूं, और एक नेम के लिए। तो सबसे पहले तो जो बेसिक हमारा यहाँ पे स्ट्रक्चर है वो रेडी कर लेते हैं। एक लगा लेते हैं while loop, और इससे डेटा फेच कर लेते हैं। हम डाल देते हैं यहाँ पे रो, थोड़ा मैं साइज बड़ा कर देता हूँ, mysqli underscore fetch underscore associative, और हमारा जो डेटा है वो यहाँ पे हम लोग लूप से ले आते हैं। तो मैं इसी को कॉपी करता हूं और यहां पे इसे बंद करके इस तरीके से कॉल करा देते हैं। डेटाबेस में से डेटा आ ही रहा है, उसको इधर प्रिंट करा लेते हैं, रो ऑफ, इधर डाल देते हैं आईडी, इसको करते हैं कॉपी, इसको इधर और यहां कर देते हैं नेम। तो बेसिक लेवल पे ECHO, spelling गलत हो गई थोड़ी सी, चलिए एक बार इसे सेव करते हैं और बेसिक लेवल पे जो हमारा डेटा फैच करने का काम है वो हमारा यहाँ पे पूरा हो गया। चलिए बेसिक जो डेटा है वो आपका यहाँ पे आ गया, ठीक है। इसके बाद हमें एक चेकबॉक्स चाहिए, तो मैं ऊपर चलता हूं और यहां पे एक चेकबॉक्स बना लेता हूं। देखिए वर्किंग कैसे होगी कि एक चेकबॉक्स तो हमारे यहाँ पे ऊपर होगा आईडी के साथ में और एक यहाँ पे नीचे सबके साथ चेकबॉक्स होगा। अगर मैं ये चाहता हूं कि एक एक करके चेकबॉक्स को सिलेक्ट करूं तो वो भी कर सकता हूं, और अगर ये चाहता हूं कि सारे के सारे चेकबॉक्स को एक ही बार सिलेक्ट करके डेटाबेस से डेटा डिलीट कर दूं तो वो भी कर सकता हूं। अब रिक्वायरमेंट है, जो भी करना चाहें हम कर सकते हैं। तो इधर चलते हैं, यहां पे एक चेकबॉक्स सेट करते हैं, इनपुट टाइप TYPE, यहां मैं डाल देता हूं एक चेकबॉक्स और इसके ऑन क्लिक पे एक फंक्शन को एग्जीक्यूट कर देते हैं। जब भी हमने बोला ये चेकबॉक्स पे क्लिक करा तो मैंने एक फंक्शन बनाया यहां पे सिलेक्ट ऑल नाम से। अब ये सिलेक्ट ऑल को नीचे बना लेते हैं, हम लोग आते हैं नीचे, एक स्क्रिप्ट टैग बनाते हैं, इसमें डाल देते हैं सिलेक्ट ऑल और इसके क्लिक पे अभी के लिए सिंपल एक जो अलर्ट है उसका मैसेज पॉपअप करा लेते हैं। सेव करते हैं, चलते हैं और ये आ गया। जैसे क्लिक करा तो मेरा ये आ गया। अब इसके बाद Ajax का यूज करना है jQuery का, तो उसके लिए हमें jQuery चाहिए, तो मैं डाल देता हूं jQuery CDN और यहां से जो jQuery की फाइल है उसको चलते हैं मिनीफाइड में, इसको करते हैं यहां से कॉपी और हम लोग हमारे कोड में इधर डाल देते हैं। इन सब कोड की मुझे कोई जरूरत नहीं है, इसको अगर फोल्डर पे भी डालना चाहे तो डाल सकते हो, आपके ऊपर है, मैं CDN से ही कॉल करा रहा हूं। इसके बाद हमें यहां पे भी सारे के सारे और चेकबॉक्स डालने पड़ेंगे, तो मैं इधर भी चलता हूं, इनपुट टाइप चेकबॉक्स, हमारे पास यहां पे चेकबॉक्स आ गए। फिलहाल रीलोड करते हैं और एक बार चेक करते हैं। इस तरीके से जो स्ट्रक्चर है वो हमारा यहाँ पे बन गया। अब जब हम चेकबॉक्स को सिलेक्ट करेंगे तो डेटा को रिमूव भी करना है, तो मैं क्या करता हूं, यहां ऊपर की तरफ एक हाइपरलिंक बना लेता हूं जिसके क्लिक से मुझे मेरा जो डेटा है वो रिमूव करना है। यहां पे हम डाल देंगे जावास्क्रिप्ट void 0 और जब भी कोई इस पे क्लिक करेगा तो हमने बोल दिया डिलीट ऑल नाम का फंक्शन एग्जीक्यूट किया जाए। चलते हैं इधर, और इधर आ गया। अब जैसे ही मैं इसे सिलेक्ट करूंगा, आइडियली क्या होना चाहिए कि जैसे ही मैं ये ऊपर वाले को सिलेक्ट करता हूं तो ऑटोमेटिकली मेरे नीचे के, इसके नीचे के सारे के सारे चेक बॉक्सेस सिलेक्ट हो जाने चाहिए। तो इसको इंप्लीमेंट कर लेते हैं यहाँ पे। इसके लिए एक काम तो ये करना पड़ेगा हमें कि हमें ये सारे के सारे जो हमारे चेक बॉक्सेस बन रहे हैं, इनफैक्ट ये वाले जो चेक बॉक्सेस बन रहे हैं, इन सबकी हमें किसी तरीके से एक आईडी निकाल के यहाँ पे लेके आनी पड़ेगी। तो मैं इनकी एक आईडी डाल देता हूं यहाँ पे, और आईडी में ये कर लेता हूं कि यही आईडी डाल देता हूं जो हमारे बॉक्स की आईडी बन रही है, वही आईडी मैं यहां पे इसके लिए भी डाल देता हूं। ठीक है, इसको चलते हैं एक बार और सेव करते हैं। अभी अगर मैं आपको यहां पे इंस्पेक्ट करके दिखाऊं तो जितने भी चेक बॉक्सेस बने यहां पे सबकी एक अलग अलग आईडी बनेगी। जैसे कि यहां पे इसकी आईडी 1, इस पे जाएंगे इसकी आईडी 2, इसकी आईडी 3, इसी तरीके से सबकी यहां पे जो आईडी है वो बनने लग जाएगी। इसके बाद हमें यह बोलना है कि जब भी हम लोग इस पे क्लिक करते हैं उसके बाद मुझे सारे के सारे जो चेक बॉक्सेस हैं उन सबको सिलेक्ट कर देना है, सारे के सारे चेक बॉक्सेस को सिलेक्ट कर देना है। तो सबसे पहले फिगर आउट करना पड़ेगा कितने चेक बॉक्सेस हैं। तो हम यहां डालते हैं jQuery। हम लोगों ने बोला यहां पे jQuery और जितने भी हमारे पास चेक बॉक्सेस हैं उसके लिए हम लोग यहां पे लिखेंगे इनपुट, INPUT input. Input के आगे लिखा हमने type is equal to checkbox. जितने भी यहां पे हमारे पास चेकबॉक्सेस हैं डॉट ईच, जैसे PHP का फॉर ईच होता है वैसे यहां पे jQuery में भी ईच होता है, जावास्क्रिप्ट में सॉरी ईच होता है बेसिकली। और हमने बोला कि जितने भी हमारे सारे के सारे चेकबॉक्सेस हैं उन सबको यहां लाओ और इसके बाद उन सबको सिलेक्ट करा दो जितने भी हैं ये। अब अगर सारे के सारे चेकबॉक्सेस को सिलेक्ट कराना है तो उसके लिए कोई डिटेल चाहिए, तो मैं यहां बोल देता हूं jQuery। jQuery हमारे पास आया और मैंने बोला यहां पे hash concatenate this dot id। This dot id यहां पे क्या करेगा, मैं एक काम करता हूं पहले this dot id को फिगर आउट कर लेता हूं। तो मैं यहां करता हूं console dot log दिखाने के लिए आपको कि this dot id में क्या मिलेगा। इधर चलते हैं, रीलोड करते हैं, कंसोल में आते हैं। जैसे ही मैंने इस पे क्लिक करा तो ये चला नहीं क्या, हमने बोला जैसे ही हम इस पे क्लिक करेंगे तो जितने भी चेक बॉक्सेस हैं हमारे पास उनकी आईडी हमारे पास यहाँ पे आनी चाहिए थी। कंट्रोल F5 करते हैं, इसको हटाते हैं। जैसे ही मैंने क्लिक करा तो ये देखिए सारे के सारे जो चेक बॉक्सेस हैं मेरे पास उनकी आईडी आ गई। अब जिन जिन चेक बॉक्स की आईडी आई है उन सबको सिलेक्ट कर देते हैं। कैसे, jQuery, यहां पे हमने बोला hash dot this dot ID, जितने भी सारे के सारे चेक बॉक्सेस की आईडी मिल रही है प्रॉपर्टी के थ्रू मैं इनको सिलेक्ट कर दूंगा। हम लोग बोल देंगे CHECKED checked और यहां डाल देंगे ट्रू। एक बार चलते हैं, देखते हैं क्या होता है। हम लोग इधर आए, कंट्रोल F5 करा हमने और जैसे ही मैंने इस पे क्लिक करा तो एक एरर आ रही है। एरर इसलिए आ रही है कि ये सारे चेकबॉक्सेस देख रहा है। जब सारे चेकबॉक्सेस देख रहा है तो इसकी भी आईडी चाहिए, तो लेट से मैं डाल देता हूं डिलीट इसकी आईडी। चलते हैं इधर, यस करते हैं, रीलोड करते हैं, इधर क्लिक करते हैं, कंट्रोल F5 करते हैं एक बार, शायद रिमूव मेरा हुआ नहीं। जैसी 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 कुछ तो कोड में गड़बड़ है, हम लोग देख लेते हैं। हमने बोला नहीं, ये मैंने एक्चुअली में गलत जगह डाल दिया आईडी, मुझे यहां डालना था। हर चेकबॉक्स की एक आईडी असाइन कर देते हैं। अभी देखते हैं यहाँ पे जैसे इस पे क्लिक हुआ, कंट्रोल F5 शायद नहीं हुआ मेरा। चलते हैं एक बार कंसोल को क्लियर करते हैं। जैसे ही इधर क्लिक करा अगेन एरर आ गई। अभी एरर कैसे आ गई? अच्छा, थोड़ा सा गलती कर दी मैंने। एक्चुअली ज्यादातर हम PHP में काम करते हैं तो कई बार कॉन्कैटिनेशन में गलती हो जाती है। लास्ट टाइम रीलोड करते हैं, इस पे क्लिक करते हैं तो इसने सारे के सारे चेकबॉक्सेस सेलेक्ट कर दिए। अब जब मैं दोबारा इस पे क्लिक करूं तो आइडियली मेरे सारे के सारे जो चेकबॉक्सेस हैं वो हटने भी चाहिए थे। तो उसके लिए एक कंडीशन डालेंगे। उसके लिए हम लोग ये बोलेंगे कि जब भी हम इधर आते हैं तो सबसे पहले ये चेक करते हैं कि हमारा जो करंट चेकबॉक्स है वो सिलेक्टेड है कि नहीं है। तो हम बोल देते हैं दिस, इसकी बात कर दें डॉट PROP, अगर इसकी प्रॉपर्टी के थ्रू ये मिला हमें चेक्ड, if अगर ये चीज हुई कि ये चेक्ड है तो हम इधर चलेंगे, अदरवाइज हम इधर चलेंगे। अब अगर ये चेक्ड है तो हम लोग इसको चेक्ड कर देंगे यहां से, और अगर ये चेक्ड नहीं है मतलब हम लोग इसको अनचेक्ड कर दें, तो बस यहां पे ट्रू की जगह पे फॉल्स कर देते हैं। एक बार चलते हैं इधर और एक बार अभी रीलोड करते हैं फाइल को और कंट्रोल F5 करते हैं। अब देखिए क्या होगा, जैसे ही मैंने सिलेक्ट करा तो चेक कर लेते हैं कंडीशन क्या लिखी। हमने बोला कि अगर हमारा जो चेकबॉक्स है, यहां पे हमने बोला कि डिलीट नाम का जो हमारा है अगर वो चेक्ड होगा तो इसको चेक्ड किया जाए, और अगर ऐसा नहीं है तो जितने भी हमारे पास चेकबॉक्स हैं उन सबको यहां से फॉल्स की हेल्प से अनचेक कर दिया जाए। एक बार कंट्रोल F5 दोबारा कर लेते हैं। इधर आए, इधर आए, इधर आए, ये बराबर हो रहा है पर अभी ये चल नहीं रहा है, तो कुछ कंसोल में एरर है, नहीं है, तो यहां पे जरूर कुछ ना कुछ गड़बड़ है। ये डिलीट ये चेक करेगा कि jQuery this prop, अच्छा सॉरी ये कॉलन मैंने कोलन गलत लगा दिया।
रीलोड करते हैं, चेक्ड करा, सब चेक्ड हुए, दोबारा क्लिक करा, अनचेक्ड हुए। तो इसकी हेल्प से आप लोग इसको सिलेक्ट और अनसेलेक्ट यहां पे कर सकते हो। मेन काम जो था वो यही था। इसके बाद जब हम डिलीट के बटन पे क्लिक करते हैं, जब भी हमने इधर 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 इन दो को सिलेक्ट करा और डिलीट के बटन पे क्लिक करा, तो जैसे डिलीट के बटन पे क्लिक करा तो हमें इन सब का डेटा लेके एक दूसरे पेज पे जाना पड़ेगा। तो मैं इसका एक नाम भी डाल देता हूं और नाम मैं डाल देता हूं Checkbox एरे। एरे इसलिए क्योंकि अगर एरे बनाएंगे तभी ये दूसरे पेज पे जाएगा। नीचे आ जाते हैं और एक डिलीट ऑल के लिए फंक्शन बना लेते हैं। हमने बोला यहां पे फंक्शन डिलीट ऑल, जब भी इस पे क्लिक करा तो हम लोगों को Ajax को हिट करना पड़ेगा। तो हम बोलते हैं यहां पे jQuery.ajax और यहां पे सबसे पहले URL डालते हैं किसको हिट करना है, तो मैंने बोला delete.php को हिट करना है। किस टाइप से डेटा भेजना है, हमने बोला भाई पोस्ट टाइप से डेटा भेजना है। क्या डेटा भेजना है उसके लिए मैं ये करता हूं कि जो मेरी ये पूरी की पूरी टेबल बन रही है इसको फॉर्म में डाल देता हूं। मेथड कर देते हैं पोस्ट और एक आईडी कर देते हैं FRM। आप पे डिपेंड करता है जो भी नाम से आप आईडी करना चाहें यहां पे कर सकते हैं। मैं नॉर्मली FRM लेता हूं तो मैं इसको वही ले रहा हूं। अब हमने बोला कि ये जो पूरे का पूरा फॉर्म है इसका डेटा भेजा जाए, तो हम बोलेंगे डेटा और यहां पे हम बोलेंगे jQuery, पूरे का पूरा हमारा फॉर्म, उसके लिए हमने बोला #frm.serialize। Serialize का यूज करके हमने दूसरी तरफ भेजा। हमने बोला जब भी सक्सेस हुआ फंक्शन और यहां पे सॉरी हमारा रिजल्ट आ गया। चलते हैं एक बार delete.php की फाइल बनानी पड़ेगी, चलते हैं इधर, सेव करते हैं और मेरे पास लोकल होस्ट पे जो फाइल पड़ी है इसी को मैं delete.php कर देता हूं। नाम थोड़ा सा मेरा गलत हो गया, सॉरी, शायद मैंने गलती से फाइल ही डिलीट कर दी, अंडू कर देते हैं इसे और नाम इसका मैं चेंज कर देता हूं, इधर रीलोड कर देते हैं, delete.php को सर्वर पे अपलोड करते हैं। I guess upload हो गई होगी। राइट क्लिक करके ओपन करते हैं, डेटाबेस की कनेक्टिविटी हटाते हैं और जो बेसिक कनेक्टिविटी की फाइल है उसको इंक्लूड करते हैं। अब यहां पे अभी के लिए मैं सिर्फ ये काम करता हूं आपको दिखाने के लिए कि क्या डेटा हमारे पास आ रहा है, तो मैं बस खाली उसको यहां पे प्रिंट कर लेता हूं। सेव करते हैं इसे, कंट्रोल F5 करते हैं एक बार, और अगर मैं ये दो को सिलेक्ट करूं और डिलीट के बटन पे क्लिक करूं तो नेटवर्क पे गए और delete.php पे अगर आप देखो तो ये 01 में ऑन गया। इसकी जगह पे इसकी वैल्यू जानी चाहिए थी, तो मैं यहां पे जो इसकी वैल्यू है वो डाल देता हूं और वैल्यू में भी मैं जो इसकी आईडी है वही डाल देता हूं, जिससे कि मुझे ये पता चल सके कि किस किस को हमने यहां पे सिलेक्ट करा है। मैंने दो को सिलेक्ट करा, डिलीट के बटन पे क्लिक करा, यहां पे मेरे पास आईडी गई 7 और 8। हमने यहाँ पे सबको सिलेक्ट करा, डिलीट के बटन पे क्लिक करा, तो हमारे पास यहाँ पे सारी की सारी जो आईडी है वो चली गई, खत्म हो गया काम। अब आ जाते हैं यहाँ पे और यहाँ पे एक तो कंडीशन लगा देते हैं if is set. ये कंडीशन सिर्फ तब चलेगी जब पोस्ट के थ्रू इसको ये मिलेगा और इसके अंदर का जीरो इंडेक्स मिलेगा। अब देखिए मैं ये क्यों बोल रहा हूं आपको, एक बार हम इसको अपलोड करते हैं, रीलोड करते हैं। अब देखिए अगर यूजर आया और उसने डिलीट के बटन पे क्लिक करा तो इसको डेटा ही नहीं मिलेगा कोई। अगर आप यहां देखें तो डेटा गया ही नहीं, जब डेटा गया ही नहीं तो कंडीशन भी नहीं चलनी चाहिए, उसके लिए मैंने यहां पे ये डाल दिया। अब जब मुझे डेटा मिला तो उस डेटा का मैं एक फॉर ईच लूप चलाऊंगा, for each this as dollar list, dollar list के अंदर मेरी सारी की सारी जो आईडी है वो आने वाली है। तो मैं बोल देता हूं dollar ID is equal to mysqli underscore real underscore escape string। पहला पैरामीटर हम लोग डालते हैं यहाँ पे कनेक्टिविटी, और उसके बाद जो सेकंड पैरामीटर है वो यहाँ पे हमारा जो लिस्ट से वेरिएबल मिला है वो ले लेते हैं। अब हमें क्या मिला है यहाँ पे, अगर मैं इको करूं आपको इस वेरिएबल को और इसको सेव करें और अगर मैं इन दोनों को सिलेक्ट करके डिलीट पे क्लिक करूं तो ये मुझे रिटर्न करेगा 78। एक्चुअल में ये 7 और 8 है। तो यहां से मुझे मेरी आईडी मिलेगी और उस आईडी को मैं यहां पे mysqli underscore query में डालूंगा और कनेक्टिविटी डालेंगे और हम लोग यहां बोल देंगे delete from student where ID is equal to $ID। ये क्या करेगा, सारा का सारा जो डेटा है उसे डिलीट कर देगा और डेटा डेटाबेस से डिलीट हुआ। अगर मैं इधर चलूं, इसको रीलोड करूं, इधर से एक बार हिट करूं तो मेरे पास 8 रिकॉर्ड हैं। डेटाबेस में चलेंगे तो 8 रिकॉर्ड हैं। अगर मैं अब इधर जाऊं और डिलीट के बटन पे क्लिक करूं, डिलीट देखेंगे कोई एरर नहीं है, डेटाबेस में जाएंगे तो रिकॉर्ड डिलीट हो गया, लेकिन यहां से हटना भी चाहिए। तो अब अगला काम हमें यह करना पड़ेगा कि जब हम डेटा डिलीट करते हैं तो हमारा डेटा हटेगा कैसे। एक काम तो मैं ये करता हूं कि जो एसक्यूएल क्वेरी है उसे कमेंट आउट कर देता हूं, इसलिए कि मेरा डेटा एटलीस्ट डेटाबेस से अभी के लिए डिलीट ना हो, फिलहाल टेस्ट कर रहे हैं। अगर बार बार डेटा डिलीट करते रहेंगे तो डेटाबेस से डेटा ही खत्म हो जाएगा, टेस्ट किस पे करेंगे, फिर डेटा इंसर्ट करना पड़ेगा। तो मैं अभी के लिए ये कर रहा हूं कि एसक्यूएल क्वेरी को कमेंट आउट करता हूं और अब ये देखते हैं कि जब भी किसी रिकॉर्ड पे आके हम डिलीट के बटन पे क्लिक करते हैं तो जिसको हमने चेक किया हुआ है वो पर्टिकुलर चीज को हम हटाएं कैसे। उसके लिए आ जाते हैं हम लोग index.php में, और index.php में जो रिजल्ट है हमारा, यहां पे हमें कंडीशन डालनी पड़ेगी और देखना पड़ेगा कि जितने भी हमारे पास चेकबॉक्स हैं जितने भी हमारे पास चेकबॉक्स हैं, अगर वो सारे के सारे चेकबॉक्स हमारे सिलेक्टेड हैं, जो भी सिलेक्टेड है इनमें से खाली उसको हाइड कर देंगे। अगर सिलेक्टेड नहीं है तो उसको हाइड नहीं करेंगे, ये कंडीशन लगानी पड़ेगी। ऑलरेडी सिलेक्टेड है या नहीं है उसके लिए मैंने ये कंडीशन लगाई थी, उसी को मैं यहां डालता हूं और इधर डाल देता हूं, और इस डिलीट की जगह पे मैं इसकी आईडी ले लेता हूं, ये आईडी मुझे इस तरीके से मिल जाएगी। तो हमने बोला यहां पे कि जब भी डिलीट के बटन पे क्लिक करते हैं और जब हम इधर आते हैं रिस्पॉन्स में, रिजल्ट में आते हैं हमारे, इधर इसमें रिजल्ट डाल देते हैं, जब भी हम इधर आते हैं तो चेक करो जितने भी चेकबॉक्स हैं उसमें से कौन कौन से सिलेक्टेड हैं, जो जो भी सिलेक्टेड हैं उन सबको हटा दो। कैसे हटा दें? तो हम क्या करते हैं कि ये जो टीआर बनाया इसकी भी एक आईडी डाल देते हैं। मैं लिख देता हूं यहां पे बॉक्स और इसको कॉन्कैटिनेट कर देते हैं, अपलोड करते हैं। एक बार मैं आपको दिखा दूं ये कैसे बनेगा। अब अगर मैं आपको यहां पे चल के इसका इंस्पेक्ट एलिमेंट करूं तो शायद फाइल मेरी रिफ्रेश नहीं हुई अभी तक। हाँ ये देखिए, अब यहां अगर आप देखेंगे तो हर बॉक्स की एक आईडी बन गई। अब कैसे बन रहा है, ये BOX fix है और ये जो 1 आ रहा है ये एक्चुअल में मेरे चेकबॉक्स की आईडी है। नीचे आएंगे, हमारे रिकॉर्ड की आईडी है इनफैक्ट BOX 2, और ये 2 क्या आ रहा है, ये मेरे इस रिकॉर्ड की आईडी है। तो कहानी खत्म। अब हमने बोला कि जब भी हम इधर आए तो हम लोग ये जो भी मेरा बॉक्स बन रहा है यहां पे इसके साथ मैं कॉन्कैटिनेट कर देता हूं बॉक्स, ये जो भी मेरा रिकॉर्ड है इसको रिमूव कर देते हैं। रिमूव कर दीजिए, हाइड कर दीजिए, कुछ भी कर दीजिए, फिलहाल हटाना है खाली। चलेंगे, रीलोड करेंगे, कंट्रोल F5 करेंगे। अब जब मैं इन दोनों को सिलेक्ट करके डिलीट करूंगा तो मेरे ये हटने चाहिए थे, लेकिन कंसोल में आ गई कुछ एरर। एक बार देखते हैं रीलोड करके, एरर क्या आई, एरर ये आई की चलते हैं इधर, और ये ब्रैकेट हमारे कुछ ज्यादा लग गए। अच्छा ये एक्चुअल में एक कर्ली ब्रेसेस आएगा खाली, क्योंकि if else की कंडीशन ही लगी है ना खाली। रीलोड करते हैं इसे, कंट्रोल F5 करते हैं, क्लियर है, कोई एरर नहीं है। अभी मैंने इन दो को सिलेक्ट करा और डिलीट के बटन पे क्लिक करा, ये मेरे हट गए। अगर मैंने सबको सिलेक्ट करके डिलीट के बटन पे करा तो मेरे सारे हट जाएंगे। डेटाबेस से अभी हटेंगे नहीं, क्यों? क्योंकि एसक्यूएल क्वेरी को मैंने यहाँ पे कमेंट आउट किया हुआ है। अभी चलते हैं इधर, चलते हैं, कंट्रोल F5 करते हैं, इधर आए, डेटाबेस में 7 तक का रिकॉर्ड पड़ा है। Let's say मैंने ये 3 रिकॉर्ड को सिलेक्ट करा, डिलीट के बटन पे क्लिक करा, ये मेरे डेटाबेस को डिलीट करेगा और उसी के साथ साथ मेरी ये चीज को यहां से हटा देगा। सो इस तरीके से अगर आप अपने ग्रिड में ऑप्शन डालना चाहते हैं चेकबॉक्स का और चेकबॉक्सेस के साथ किसी ऑपरेशन को परफॉर्म करना चाहते हैं तो आप इसे परफॉर्म कर सकते हैं। यहां पे अगर आप देखेंगे तो जब मैं ये सिलेक्ट करता हूं और डिलीट के बटन पे क्लिक करता हूं, मैं एक बार को और मेरी एसक्यूएल क्वेरी कमेंट आउट कर दे रहा हूं, मैं इधर आ जा रहा हूं, रीलोड कर रहा हूं, जैसे ही मैं सिलेक्ट करके इधर डिलीट करता हूं तो ये आपको एक्चुअल में बहुत फास्ट हो रहा है। ये फास्ट इस वजह से हो रहा है क्योंकि जो मैं होस्टिंग यूज करता हूं वो फास्ट एग्जीक्यूट होती है, तो आपको ये लोकल जैसा फील आ रहा है। तो अगर आपको ये चाहिए इस तरीके का इफेक्ट आए, फटाफट काम हो, तो आप होस्टिंगर की होस्टिंग प्रिफर कर सकते हैं यहाँ पे। तो मैं इस कोड को मेरा फिलहाल के लिए कमेंट आउट करता हूं और रीलोड करते हैं। सो ये बेसिकली आपके पास सिंपल तरीका हो गया। यहाँ पे अगर आप अपने ये चेकबॉक्सेस जो हैं इनकी स्टाइलिंग भी करना चाहें तो कर सकते हैं। Let's say अगर आप ऑनलाइन जाएंगे, बूटस्ट्रैप टेबल CSS भी लिखेंगे खाली, तो W3C का लिंक आ जाता है। ये आपको इस तरीके की अगर CSS भी चाहिए तो आप उसे बना सकते हैं। मैं आपको ये भी बता देता हूँ क्योंकि I am sure कुछ ना कुछ कहीं कमेंट आ जाएगा इसके लिए भी कि अगर CSS डालनी है तो कैसे डालें, इससे अच्छा हम देख ही लेते हैं। तो मैं इधर नीचे की तरफ मेरी CSS डाल देता हूं यहाँ पे, और बस एक काम करना पड़ेगा कि जो मेन टेबल है उसमें एक ID डालनी पड़ेगी खाली। Let's say ये मेरी मेन टेबल है, यहाँ पे एक ID डालते हैं, इसे रीलोड करते हैं, अभी देखते हैं तो सडनली जो मेरा स्ट्रक्चर है पूरा बदल जाएगा। इसको मैं TH कर देता हूँ, टेबल हेडिंग, तो ये इसका कलर जो है वो भी चेंज कर देगा। सबको मैं TH कर देता हूँ, TH basically table heading होती है। रीलोड करेंगे तो ये इस तरीके का स्ट्रक्चर आ जाएगा। सडनली आपका पूरा जो UI है वो बदल गया। विड्थ छोटी करना चाहें छोटी कर सकते हैं, यहाँ पे 100% लग रही है, इसको 30 कर देते हैं हम लोग, तो ये ऑटोमेटिकली आपका जो चेंज है यहाँ पे कर देगा। अब आप अगर सिलेक्ट करेंगे तो ये डेटा आपका चलने लग जाएगा। सो इस तरीके से आप लोग इसको इंप्लीमेंट कर सकते हैं। अगर अपने प्रोजेक्ट पे डालना है तो आप इसे डाल सकते हैं। यहाँ पे फ्रेंड्स एक चीज मुझे और रियलाइज हुई जो हमारा रह गया है, वो भी एक बार देख लेते हैं जब हम इतना सब कुछ कर दें कि आइडियली एक चीज ऑन होनी चाहिए कि जब मैं ये डिलीट के बटन पे क्लिक करता हूं तो मेरे पास एक कंफर्म बॉक्स भी आना चाहिए कि भाई are you sure है ना। मान लो किसी ने गलती से यहाँ पे क्लिक करके डिलीट के बटन पे क्लिक कर दिया तो ये तो जो सारा का सारा डेटा है वही डिलीट कर देगा। तो हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं कि एक कंडीशन लगाते हैं और सबसे पहले एक अलर्ट बॉक्स देंगे कंफर्म का कि यूजर ने क्या बोला, उसे डेटा डिलीट करना भी है कि नहीं करना। तो let's say assume मैं करता हूं एक वेरिएबल बनाता हूं और चेक नाम से वेरिएबल बनाता हूं और यहां डाल देता हूं confirm, CONFIRM confirm are you sure। तो यूजर जब इसको बोलता है तो यहां पे कंफर्म बॉक्स कैसे चलता है कि अगर तो यूजर ने हां बोला, if this is equal to true, अगर यूजर ने ओके बोला तभी हमारा ये कोड जो है एग्जीक्यूट होगा, अगर यूजर ने ओके नहीं बोला तो ये कोड एग्जीक्यूट ही नहीं होगा। बस खाली हमने कंफर्म बॉक्स करा और उससे कंडीशन लगा दी कि यूजर ने क्या बताया है। चलते हैं एक बार रीलोड करते हैं फाइल को, अपलोड करते हैं, कंट्रोल F5 करते हैं। अच्छा ये ग्रिड का भी ना मैं एक काम करता हूं, कि विड्थ जो है ना इसकी वो यहीं से सेट कर देता हूँ 30। एक बार चलते हैं, इसे अपलोड करते हैं और गलती से मैंने इसको रिमूव भी कर दिया मेरे यहाँ से, रीलोड कर लेते हैं, चलते हैं। तो ये बन गया। अभी देखिए क्या होगा, जब भी मैं डिलीट करूंगा और इस पे क्लिक करूंगा तो ये बोलेगा are you sure. अगर मैं कैंसिल बोल दूंगा ये कुछ नहीं बोले करेगा, और अगर मैं यहां पे ओके बोल दूंगा तो ये मेरे वो रिकॉर्ड को डिलीट कर देगा। जैसे कि मैं इधर आया, हमने क्लिक करा, हमने बोला are you sure, हमने बोला यस, तब अब ये आपका जो डेटा है वो रिमूव कर देगा। डिलीट का जो बटन बना है इस पे भी अगर कुछ CSS apply करनी है तो कर सकते हो, आपका मन है, कर ही देते हैं वो जब हम सारी चीजें कर रहे हैं। तो सबसे पहले तो जो फॉर्म है इसको मैं बोल देता हूं मार्जिन टॉप से 10 पिक्सल, टॉप से 10 पिक्सल रखेंगे इसको, थोड़ा सा नीचे हो गया। इसकी भी स्टाइलिंग कर देते हैं। एक तो जो इसका फॉन्ट साइज है उसे 20 पिक्सल कर देते हैं, और जो इसका कलर है वो मैं ब्लैक कर देता हूं। फॉन्ट की जो फैमिली है उसे भी चेंज कर देते हैं, हमने डाला फॉन्ट फैमिली एरियल कर देते हैं। तो ये जो चीजें हैं मैं अप्लाई कर देता हूं मेरे बटन के लिए। कॉपी करते हैं इसे एक बार यहां से, और जो हाइपर लिंक है हमारा उस पर डाल देते हैं। तो इस पे एक इसकी क्लास डाल देते हैं, क्लास डाल दिया हमने link underscore delete, DELETE, link underscore delete. नीचे आते हैं, एक आईडी बनाते हैं लिंक अंडरस्कोर डिलीट, और उसके अंदर ये पूरी स्टाइल डाल देते हैं। एक बार रीलोड करते हैं और अब हमारी ये स्टाइलिंग आ गई। अब जब आप कुछ भी यहाँ पे एक्शन परफॉर्म करेंगे तो वो पहले पूछेगा तो ही आपका चलेगा, अगर आप यहाँ पे करेक्ट बताएंगे। तो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का वीडियो। इस तरीके से आप अपने ग्रिड में चेकबॉक्स के थ्रू डेटा डिलीट करना चाहें तो कर सकते हैं। विड्थ भी ये थोड़ी बड़ी है तो ये भी मैनेजेबल है। एक बार अगर हम यहाँ पे विड्थ डाल देते हैं 15%, कॉपी पेस्ट, और यहाँ पे कर देते हैं रिमेनिंग 70%, तो जो स्ट्रक्चर है मेरा इसका वो भी यहाँ पे सेट हो जाएगा, इस तरीके से आ जाएगा। सो ये कोड अगर आप इंप्लीमेंट करना चाहते हैं तो इंप्लीमेंट कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स I hope जो मैंने आपको यहाँ एक्सप्लेन करा है आपको समझ आया होगा। कहीं पे कोई भी डाउट है, क्वेश्चन है तो प्लीज वीडियो के कमेंट बॉक्स में आप मुझे बता सकते हैं। सोर्स कोड हमेशा की तरह आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, उस लिंक से आप इसे डाउनलोड करना चाहें तो कर सकते हैं। वीडियो फ्रेंड्स अगर पसंद आया तो प्लीज इसको लाइक और शेयर जरूर करें। चैनल अगर आपने हमारा अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज उसे सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.